कर्म बड़ा है या भाग्य, ये सवाल प्राचीन काल से ही चला आ रहा है, जिसमें कर्म मानने वाले लोग कहते हैं कि भाग्य कुछ भी नहीं, वहीं पर भाग्यवान लोग कहते हैं कर्म का कुछ भी महत्व नहीं है। हर मनुष्य कर्म और भाग्य को अलग अलग दृष्टिकोण से देखता है। इन दोनों के प्रतिद्वंद का सटीक उत्तर Bhagwat Gita में मिलता है, जो हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। नमस्कार दोस्तों, ज्ञानवीर रतन चैनल में आपका स्वागत है। साथ ही हमेशा ऐसी ही जानकारी मिलती रहे, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। भाग्य और कर्म को सटीक और स्पष्टता से जानने के लिए पुराणों में एक कथा का वर्णन किया गया है। उस कथा के बारे में आज हम जानेंगे। प्राचीन काल में एक संत हुए थे जिनका नाम था ज्ञानेश्वर। उनके दो शिष्य थे, कर्मेश्वर और भाग्येश्वर। एक दिन दोनों में बड़ा ही विवाद हो गया, जिसमें कर्मेश्वर कर्म को बड़ा मानता था पर भाग्येश्वर भाग्य को कर्म से बड़ा मानता था। दोनों में विवाद ज्यादा बढ़ने के कारण दोनों अपने गुरु ज्ञानेश्वर के पास जाते हैं और पूरी बात बताते हैं। गुरुवर से इसका समाधान निकालने को कहते हैं। गुरुवर ज्ञानेश्वर ने कहा, इसका समाधान तो मैं निकाल दूंगा, कल प्रातःकाल तुम दोनों शिष्य मेरे आश्रम के बाहर आकर मुझे मिलना। यह कहकर ज्ञानेश्वर अपना ध्यान लगाने चले गए। अगले दिन कर्मेश्वर और ज्ञानेश्वर प्रातःकाल को गुरुदेव के आश्रम पर आ गए। गुरुदेव ने दोनों शिष्यों को एक बंद कमरे में डाल दिया। उस कमरे में चारों ओर केवल अंधेरा ही अंधेरा था, प्रकाश की एक भी किरण नहीं थी। थोड़े समय के बाद कर्मेश्वर और भाग्येश्वर दोनों को भूख और प्यास लगने लगी।
कर्मेश्वर अपने कर्म पर भरोसा करता था।
इसलिए कमरे में कुछ खाने की वस्तु इधर उधर ढूंढने लगा। वहीं पर भाग्येश्वर अपने भाग्य पर भरोसा करता था, इसलिए वो बैठकर राम नाम का जप करने लगा। उसने सोचा भाग्य में होगा तो खाना मिल जाएगा। पर कर्मेश्वर पूरे कमरे में इधर से उधर कुछ ना कुछ ढूंढता रहा और उसे बहुत सारी चोटें भी लगी, फिर भी उसने हार नहीं मानी। अंत में जाकर उसे एक बर्तन में चने मिल गए। कर्मेश्वर उन चनों को पाकर बहुत प्रसन्न हुआ और वहां पर बैठकर चने खाने लगा। चने खाते खाते जब उसके मुंह में कभी कंकड़ आ जाते तो वो कंकड़ को भाग्येश्वर को दे देता था। ऐसे करते करते कर्मेश्वर का पेट भर गया और भाग्येश्वर को कंकड़ मिल गई। अगली सुबह जब गुरुदेव ने कमरे का दरवाजा खोला तो कर्मेश्वर का पेट भरा हुआ और भाग्येश्वर का भूखा मिला। कमरे का दरवाजा खोलने के साथ रोशनी भी अंदर आने लगी और कर्मेश्वर आश्चर्यचकित रह गया, क्योंकि जो कर्मेश्वर अंधेरे में कंकड़ समझकर जो पत्थर भाग्येश्वर को दे रहा था वो कंकड़ नहीं बल्कि हीरे थे। इस कथा का हर कोई अपने अपने हिसाब से अलग अलग निष्कर्ष निकालता है। वैसे अभी आपको हम बताएंगे कि दोनों में से कौन बड़ा है। वैसे सत्य तो ये है कि दोनों एक ही समान है, ना कोई बड़ा है ना कोई छोटा है। अगर आप अच्छे कर्म नहीं करोगे तो आपका भाग्य भी साथ नहीं देगा। अगर आपका भाग्य खराब चल रहा है तो आप कर्म भी अच्छे नहीं कर पाओगे। वैसे कर्म के बारे में Bhagwat Gita में भी बहुत कुछ कहा गया है, वो भी आज हम आपको बताएंगे। Bhagwat Gita में भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि कर्म अपना नित्य कर, कर्म नहीं करने से कहीं अच्छा है कर्म करना, और कर्म के बिना जीवन का निर्वाह भी नहीं हो सकता। कथा में दोनों कर्मेश्वर और भाग्येश्वर ने अपने अपने कर्म किए। कर्मेश्वर ने खाने की खोज करने का कर्म किया, वहीं पर भाग्येश्वर ने राम नाम का कर्म किया।
मतलब अपने जीवन में आपको कर्म तो करना ही पड़ेगा, कर्म से कोई भाग नहीं सकता, कर्म का फल भी मिलेगा, ये भी अटल सत्य है। भाग्येश्वर को हीरे मिले इसका भी एक मुख्य कारण है जो Bhagwat Gita के एक श्लोक से स्पष्ट हो जाएगा, जिसमें भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं, संपूर्ण धर्मों या कर्तव्यों को छोड़कर तू मेरी शरण में आ जा, मैं तुझे सारे पापों से मुक्त कर दूंगा, चिंता मत कर और मुझ में
अपना निज ध्यान लगा दे।
कर्म और भाग्य में से कोई बड़ा या कोई छोटा नहीं है। जिस प्रकार भाग्य लोहे के समान है, कर्म रूपी चुंबक होता है और चुंबक के पास लोहा हमेशा खींचा चला आता है, वैसे ही कर्म के पास भाग्य हमेशा खींचा चला आएगा। वास्तव में भाग्य हमारे ही कर्मों का फल है। अच्छे और सत्कर्म किए जाए तो भाग्य को अपनी ओर मोड़ा जा सकता है। इसीलिए हमेशा कर्म करते रहिए और आपका भाग्य निर्मित होता रहेगा और हमेशा सत्कर्म और अच्छे कार्य करें। तो दोस्तों, इस बारे में आप क्या कहते हैं हमको कमेंट कर कर बताएं। साथ ही हमारे वीडियो को आप लोग लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।